दोस्तो किसी ने बड़े कमाल की बात कही है कि जिन्दगी में कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिनें सिर्फ वक्त ही बदल सकता है इसलिए हालातों को बदलने से बहतर है खुद को बदल लेना, हालात एक दिन अपने आप ही बदल जाएंगे दोस्तो आज सुवर सुवर की बात है जब मैं गडित के सवालों को हल कर रही थी तब अंदर से एक बात महसस हुई कि यह जिंदगी भी गडित के सवालों जैसे ही ही है न हम एक सवाल हल करते नहीं कि दूसरी वाली आ जाती है हमारे सामने हमें उलचाने के लिए कहीं गुड़ा भाग तो कहीं जोड़ खटाने की थोड़ी सी इधर उधर बस पूरा सवाली भिगाड़के रख देती है हम एक सवाल हल करते हैं दूसरी हल करते हैं फिर तीसरी हल करते हैं लेकिन यदि हम ये सवाल हल नहीं करते तो हम आगे नहीं बढ़ पाते और यदि हम आगे नहीं बढ़ते तो हमारे पार्ट नहीं खतम होते और अगर सारे पार्ट खतम नहीं होंगे तो हम पास भी नहीं होते जिंदिगी की गड़ित भी कुछ ऐसी ही काम करती है हमारे सामने समस्याओं आती हैं हम उनका हल निकालते हैं आगे बढ़ते हैं लेकिन यदि हम उन समस्याओं का हल नहीं निकालते हैं तो हम आगे नहीं बढ़वाते हैं और वो सारी लोग जिने हम देखते हैं आगे बढ़ते हुए अपने जिंदगी में कुछ करते हुए वो आ मजबूत नहीं होंगे तो समस्याय मजबूत बन जाएंगे दोस्तो सफलता का रास्ता हमेशा अकेले बनका होता है मुश्किल भी होता है यह रास्ता हर किसी के लिए नहीं होता और हर कोई इस रास्ते पर चल भी नहीं पाता क्योंकि इस रास्ते में परिशानिया होती है जोर होते हैं बलकि इसका मतलब तो है कि साथ एक वक्त के बाद ही चला जाता है इसलिए अकेले चलना ही बहतर होता है खुद को ताकतवर बनाना बहतर होता है क्योंकि हर किसी के पास सहारे नहीं होते और यदि हमें भरोसा खुद पर है तो हमें किसी के सहारे की जरूरत भी न बनाने की, किसी और के लिए नहीं, बलकि खुद के लिए, क्योंकि किसी और के लिए हम खुद को कभी बहतर बना ही नहीं पाएंगे, और सवाल ये भी है, कि किसी और के लिए हमें बहतर बनना ही क्यों, तो चलिए, दस इसी positive thought के साथ आज की दिन के शुरवात करते हैं. तो जाओ, अरे, हैपी बद्दे, पिर है, इस दो जाओ, किया मिला है आपको दिखाऊ था, क्या मिला हो कर सुबर सुबर, इस चुड़े है लड़की से, वाव, पिंक पिंक, इनके पास टॉप की कमी हो गई थी तो मैंने सोचा कि मैं इनको टॉप ही गिफ्ट कर देती हूँ वैसे मैं कमाती धमाती नहीं हूँ उधारी से लेके आई हूँ यह टॉप यहां लिखा है लाइफ इस बेडर वेंड वी आर टुगेटर हम साथ साथ होते हैं तो लाइफ अच्छी हो जाती है बाकी मैं आपको क्या देती है आपके पास तो और डिली सब कुछ है मैंने सोचा मैं क्या दूँ मुझे खुशी हुई आपको कुछ तो पसंद आया मेरा मैं सची थी इनको पसंद नहीं आती है ऐसे मैंने चॉइस ही नहीं किया है आस तक अभी कुछ लेकिन मुझे डाउट हो रहा था कि कहें इनको पसंद आया है इंगी चॉइस तो थोड़े इसी हाई-फाइव रहती है इसलिए मुझे समझ नहीं आता है मुझे तो जो दिखता है बस में उठा आती हूँ बड़को प्रणाम सादर चरी सपर शोड़को डेड़ सारा प्यार आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आज के इस नए सफर में आज 28 जुलाई और आज है आपकी जागरिती का जनम दिन और जुबर सबह आदू आ गई थे बिलकूल पास में और पांच बज रहे थे मे करते हूं हमारा पूरा परिवार काफी स्वास्ते काफी अच्छा है जीवन में आगे बढ़ रहा है रहे जोश ने उमन के साथ और एक नहीं पॉस्टिविटी के साथ और आप सभी के आशिरवाद से आपकी जागरितिविटी के सबसे पहले आप सभी बढ़ों का पैर चु वैसे आज का पूरा दिन मैंने सोच लिए खुद के साथ बिताने का खुद को और बहतर तरीके से जानने का और खुद से थोड़े से सवाल है अंदर वो पूछने का फिलाल सुबसुबसुबस आज ना हर दिन से अलग सुरुवात हो गई है सबके मेसेज़ेस यहां पर चे करवाने के लिए और यह फोटो लगाई है आदू यह बहुत पुराना फोटो है बहुत पुराना नहीं फिर भी दो साल पहले का यह फोटो है हम लोग जब डियलेट कर रहे थे तो हम लोग गय थे सोनभद्र यहां पे माता वैश्नों का मंदिर है यह हम लोग वहीं पर गय की दोस्त आरती हमारे हर बद्दे पर आरती जरूर आया करती थी लेकिन अभी शादी हो गई है तो अब नहीं आना हो पाता है और यहां पर टूटी-फूटी अंग्रेजी में हमने एक दूसरे के लिए अपनी भावनाएं लिखी है और बच्पन में ड्राइंग करने का बह बद्दे पर यहां पर आरती और हम एक दूसरे को बद्दे पर न इस तरह से काड़ अपने हाथों से बना करके दिया करते ते और हर साल आरती जरूर आया करती थी हमारे बद्दे पर गई तो वो समय बड़ा अनमोल हुआ करता था आज वो सारी पूरानी बाते बहुत हो जाती है और सुबह ऐसा हुआ भी सारी कुछ सब बाते याद करके रोना भी हो गया हमारे गाओं की एक दोस्ती न उसकी भी शादी हो गई है वो तो बिलकुर भोर में ही आ जाया करती थी और लक्षमी हैपी बद्दे मतलब दिन की सुरवात ही एक अनोखे तरीके से हो ज को ली थी तो और भी ज्यादा वो सारी बाते एकदम जैसे आगों के सामने ही चलने लगी थी उन सभी कार्ट को देख करके सारे गिफ्ट को देख करके फिलहाल वापस आते हैं हम लोग अपने किचन में मम्मी या तो दोनों लोग यहां पर मेल करके पूरे महीने का जोड़ वाली आज किचिन में हर रोज से थोड़ा सा देर हो गया था आने में इसलिए हमने सोचा जल्दी जल्दी कुछ अच्छा सा बनाते हैं और जो की आदू भी खा सके तो सरसो के तेल में यहां पर हम चानने चल रहे हैं अपनी बाती को क्योंकि रिफाइन में चानेंगे तो आदू खाएंगी नहीं और सरसो के तेल में बहुत सोन सोन भी लगती है हमारी बाती आज तो सुबह से ही आदू जित कर रही थी सारा काम खुदी करने के लिए लेकिन काफी मनाने के बाद आदू जाके मानी और हमें आपर रह नास्ता बनाने के लिए आज तेल भी लगाना न तो भी बहुत टीस्टी लगता है खाने में दोस्तों हमारे जनम दिन का दिन हमारे लिए बहुत खास होता है हमें लगता है कि हमारे साथ ऐसा कोई हो जो कि हमें special feel करा है हमें हमारे इस दिन को हमारे साथ मनाए हमें तोफे दे लेकिन अक्सर जब ऐसा कुछ हो नहीं पाता ह तो हम थोड़े से उधास हो जाते हैं, अपनी खुशियों को नहीं मनाते हैं, लेकिन दोस्तों, यदि किसी को याद नहीं है, तो हम खुद भी याद दिला सकते हैं, और यदि याद दिलाने पर भी कुछ नहीं हो, तो फिर अपनी खुशियों के लिए किसी और बात का इंतज हमें जैसा जैस भी तरीके से पसंद हो अपनी खुशियों को मनाना अपना वो इस पेशल वाला दिन खुद के साथ जरूर मनाना चाहिए खुद को एक प्यारा सा तोफा भी देना चाहिए जरूरी नहीं कि वो पैसो से ही खरिदा जाए खुद पर काम करना भी खुद को दिया जाने वाला एक बहतरीन तोफ़ा हो सकता है खुद को बहतरी के रास्ते पर ले जाना, खुद को पसंद आने वाली ऐसी कोई भी काम को करना जो हमने सोचा हो बहुत दिनों से लेकिन हम करने ही पा रहे हो खुद के लिए खुद का एक अच्छा दोस्त बनना बहुत जरूरी होता है और जब हम खुद के एक अच्छा दोस्त होते हैं तो हम कभी उदास नहीं होते हैं ना ही हम कभी अकेला महसूस करते हैं फिलाल आज हमने भी अपना बहुत दिन से टाला हुआ काम पूरा कर लिया, कॉफी पीने का, बहुत दिनों से मन था हमारा कॉफी पीने का, लेकिन आदू हमें पीने ही नहीं दिती कभी, तो आज हमने मौके पे चौका लगा दिया, आज हमारा जनम दिन है तो हमें आदू तो अपने वो सारे सपने जो हम सजो के रखी हुए हैं उन्हें पूरा करने को और पिछले एक साल का पूरा लेखा जो कि हमने सोचा था हमने कितना किया कितना तर्थ कुछ नहीं किया और बागी यहां पर आदू आ गई है है आदू के रहते हैं कभी भी बड़ी दिदी का हमें कमी नहीं खलता है क्योंकि आदू बड़ी दिदी छोड़ी दिदी सब कुछ है चोले बटू ले मैंने दिवे बनाना सिखाया तो है चोला बटू रहा चरव मैं बना देते हैं मैं भी सोचओ कभसे आदू कहा है कहा है नीचे इतना देर हो गया आदू नीचे नहीं आ रही थी चट पे आकर देखा तो यहाँ पर चुक्के से चोले भटूरे सर्च किये जा रहे यूट्यूब पर खूब देखा जा रहे वैसे बाहर का मॉसम बहुत अच्छा लग रहा है और यहाँ देखे, खिड़ी से चुपके चुपके हमने वीडियो बना रहे है चुपके चुपके देखा जा रहा है छोले बटूरे कैसे बनाते है वैसे आदू को एक बार हमने बताया था चोले बटूरे बनते कैसे हैं क्या मैं अंदर आ सकती हूँ मैम वैसे तो आदू गुप्त रूप से तयारी कर रही थी हमें सर्प्राइज देने का लेकिन हमा करके उसकी सारी योजना पर हमने पानी फेर दिया अब आदू की सारी गतिवीदियो को देख करके कि हमें तो पता चली जाना था कि छोले बटूरे ही बनने वाले हैं तो जबरदस्ती अभी आने तो नहीं दे रही थी आदू कीचन में लेकिन हमें पता था कि आदू को अकेले छोड़ दिया जाएगा तो बहुत ज्यादा परिशान हो जाएगी अकेले क्या क्या डालने अज्माइन को तड़का लगाओगे छोला में अज्माइन को तड़का लगाओगे छोला में अज्माइन को तड़का और ये क्या डाल रहे हैं यूट्यूब से काफी बोला काफी मनाया लेकिन आदू नहीं मानने वाली है आज तो किचन से मेरी चुट्टी हो गई है तो बस बाहर बैट करके जिसका जिसका फोन आ रहा था बाते किये जा रहे थे अभी बज़ रहे हैं साड़े चार और साड़े चार बज़े से यादू का छोले बटूरे बनना सुरू हो गया था कभी यूट्यूब से देखती तो कभी मम्मी से पूछती और अभी जब छोला बनके तयार हो गया है तब हमें गी थी नीचे बुलाने के लिए भटूरे के लिए आठा लग चुका है दही जमा ही नहीं था पता नहीं कैसे भटूरे काठा लगा है लेकिन लग गया है भटूरे काठा अब जारी अजवाइन का तड़का लगाने के लिए वैसे आज से पहले हमने कभी भी छोले में अजवाइन का तड़का नहीं लगाया है अदुगा कहना है कि छोला ऐसे सुपाच रहेगा हमारे सिहत के लिए तो इसलिए यहाँ पर अजवाइन का तड़का लगाया जा रहा है जादू अभी कूच चुकी है जंग के मैदान में अक्रमड करने वाली है बस भठूर के ऊपर और अग मम्मी की भी धमाकेदार इंट्री होने वाली है भठूरा चानने के लिए मैदा बेलने में थोड़ा टेज से इदम हाथ चलाना पड़ता है और यह बेला जा रहा है पहला भठूरा और आज चाहे कुछ भी हो जाए आदू को हमारी मदद बिल्कुल भी नहीं लेनी है वैसे कीचन में हमने जैसे ही प्रविस किया ना पूरा कीचन इतना अच्छा महक रादा छोले की महक से थोड़ा सा पतला हो गया था तो आदू कह रही थी दीदी पतला हो गया अच्छा नहीं बना है भटूरा फूला नहीं कि आदू की खुशी का ठीकाना नहीं तो चलिए फूल गया अदू का बटूरा गर्मा गरम भटूरे चन रहे हैं तो आईए थोले बटूरे गर्मा गरम खाये जाए अच्छा खुशी मनाने के लिए खुश होने के लिए कुछ बढ़ा नहीं करना हो तो वो चीज है, जिसमें हम खुश हो जा रहे हैं। के लिए जादा तारीफ नहीं करते हैं। मन तो करता है यह पर यही रोग दूँ लेकिन समय रुकता नहीं है किसी के लिए बेना। चलिए। वैसे नहीं कुछ बातों के साथ अपने आज के सफर को यहीं पर समाप्त करते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो व्लॉग में कुछ नहीं बातों के साथ और एक नए सफर के साथ तब तक के लिए अपना बहुत ख्यार रखिएगा। आप सभी के प्यार और आशरवात के लिए कोई शब्दी नहीं है वह अनमोल है हमारे लिए मिलते हैं अगले वीडियो व्लॉग में।